नमस्कार मित्रों, आप लोगों के लिए नई क्लास लेके आए हैं और इस क्लास के माध्यम से उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल एग्जाम के लिए उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल का एक प्रीवियस पेपर कराने जा रहे हैं, जो पेपर आपका 25 अक्टूबर 2018 में हुआ था। कब हुआ था? या 25 अक्टूबर 2018 में पेपर हुआ था। तो उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के जो एग्जाम हुआ था उस समय आपके हिंदी के कैसे प्रश्न पूछे गए थे, यानी आपको पता है कि आपके एग्जाम में हिंदी के 37 प्रश्न आते हैं। कितने प्रश्न आते हैं? 37 प्रश्न आते हैं। और हम आपको क्या है इस क्लास के माध्यम से आपको हम क्या है 37 प्रश्न ही कराएंगे। और आपका पता है कि आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन रहता है वो 2 नंबर का रहता है, नहीं हम कह सकते हैं कि आप जो आप 37 का 2 गुना कर दे तो हम क्या कह सकते हैं, नहीं कह सकते आपका हो जाता है कितने 74 नंबर की आपकी 150 में से हिंदी पूछी जाएगी। तो यहाँ पर आप लोग इस विशेष चीज को इसको ध्यान रखेंगे। और आपको हम डेली क्या है आपको प्रीवियस क्वेश्चन करा रहे हैं आपके एग्जाम के लिए, जिसमें हम आपको मैथ की भी करा रहे हैं, रीजनिंग करा रहे हैं, हिंदी करा रहे हैं और जीके जीएस भी करा रहे हैं। तो अगर आपको क्लास पसंद आती है और आप लोग डेली क्या है उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम के लिए प्रीवियस क्वेश्चन पढ़ना चाहते हो तो अपने चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे, अपने सभी मित्रों के पास क्या है क्लास को शेयर करेंगे। जो भी आप सोशल मीडिया यूज करते हैं वहां पर क्लास को एक बार शेयर जरूर कर देना। चलिए फिर क्लास को स्टार्ट करते हैं। देखिए आपका जो पेपर हुआ था तो उसमें क्वेश्चन नंबर 114 से क्या आपके हिंदी के प्रश्न थे, तो हम लोग क्वेश्चन नंबर 114 से करेंगे। यानी पहला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, किसी कार्य का करने या होने का बोध कराने वाले शब्द कहलाते हैं। प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है किसी कार्य का करने या होने का बोध कराने वाले शब्द कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है आपको काल, ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है आपको संख्या, ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है क्रिया, ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है आपको विशेषण। तो बताइए किसी कार्य का करने या होने का बोध कराने वाले शब्द कहलाते हैं, तो वह कहलाते हैं आपके क्रिया कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? क्रिया कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आप लोगों से इसका उदाहरण देकर समझाइए। जैसे मान लीजिए राम है, क्या है राम है जो कहाँ पर जाना, राम बाजार जाता है, यानी हम कहेंगे राम क्या जा रहा है, बाजार जा रहा है, यानी क्रिया क्या कर रहा है तो उसको राम को कहाँ जाना है, नहीं बाजार जाना है। बोध कहाँ का हुआ है, उसको कहाँ पर जाना है तो बाजार जाना है, राम बाजार जाता है। तो क्या है किसी कार्य करने या होने का बोध कराने वाले शब्द को क्या कहते हैं, क्रिया कहते हैं। क्लियर है। चलिए क्वेश्चन नंबर 115 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 115 आपसे पूछा जा रहा है कि निम्न में से क्या काल कहलाता है। आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है कि निम्न में से क्या काल कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है क्रिया के घटित होने का समय, ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है क्रिया का सामान्य रूप, ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है क्रिया मूल रूप, ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है क्रिया का पूर्ण रूप। तो बताइए निम्न में से क्या काल कहलाता है। देखिए इस प्रश्न का आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो निम्न में से काल क्या कहलाता है, गलत क्रिया के घटित होने का समय, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 116 आपकी स्क्रीन पर, और आप लोगों से पूछा जा रहा है कि संस्कृत भाषा से हिंदी में बिना परिवर्तन के प्रयुक्त होने वाले शब्द क्या कहलाते हैं। प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि संस्कृत भाषा से हिंदी में बिना परिवर्तन के प्रयुक्त होने वाले शब्द क्या कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है आपको तद्भव शब्द, ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है आपको तत्सम शब्द, ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है आपको देशज शब्द, ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है आपको विदेशी शब्द। तो बताइए संस्कृत भाषा से हिंदी में बिना परिवर्तन के प्रयोग होने वाले शब्द क्या कहलाते हैं।
क्वेश्चन नंबर 116 का आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, तो वो कहलाते हैं आपके तत्सम शब्द कहलाते हैं। संस्कृत भाषा से हिंदी में बिना परिवर्तन के प्रयुक्त होने वाले शब्द आपके तत्सम शब्द कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर बी हमारे यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 117 आपकी स्क्रीन पर, और आप लोगों से पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा है। प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा है। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है ग्राम, ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है आंसू, ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है सूर, ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है माता। तो बताइए निम्नलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा है, कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा। आपको बताना है कि तद्भव शब्द कौन सा हो जाएगा। इस प्रश्न का आपका सही आंसर हो जाएगा तद्भव शब्द होता है हमारा माता। क्या है? तद्भव शब्द हो जाएगा हमारा माता। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगर हम बात करते हैं क्या सर, अगर आपको पूछोगे सर ये हमारे ज्ञान और आंसू और सूर ये हमारे कौन से शब्द हैं, तो ये हमारे तत्सम शब्द हैं। कौन से? ये हमारे तत्सम शब्द हैं। और यहाँ पर पूछा जा रहा था आपसे तद्भव शब्द, तद्भव शब्द हो जाएगा आपका माथा हो जाएगा। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर 118 आपसे पूछा जा रहा है समान अर्थ बताने वाले शब्द क्या कहलाते हैं। प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि समान अर्थ बताने वाले शब्द क्या कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है आपको विलोम शब्द, ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है आपको अनेकार्थी शब्द, ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है आपको पर्यायवाची शब्द, ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है आपको समान शब्द। तो बताइए समान अर्थ बताने वाले शब्द क्या कहलाते हैं। देखिए इस प्रश्न का आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा समान अर्थ बताने वाले शब्द कहलाते हैं आपके पर्यायवाची। और ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 119 आपसे पूछा जा रहा है अग्रज का सही विलोम क्या होता है। प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि अग्रज का सही विलोम क्या होता है। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है अनुज, ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है लघु, ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है छोटा, ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है सूच। तो बताइए अग्रज का सही विलोम क्या होता है। तो अग्रज का सही विलोम होता है आपका अनुज। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर हो जाएगा हमारा ए फोर आपका क्या हो जाएगा अमेरिका। यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अग्रज का सही विलोम होता है आपका अनुज होता है। क्लियर है? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 120 आपसे पूछा जा रहा है धन का मतलब क्या होता है। प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि धन का मतलब क्या होता है। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है अंक, ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है आयत, ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है स्वार्थ, ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है कोष। तो बताइए धन का मतलब क्या होता है, जल्दी से बताइए। धन का मतलब होता है आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर, धन का मतलब होता है आपका क्या होता है, धन का मतलब होता है आयत। क्या होता है? धन का मतलब होता है आपका आयत होता है। ऑप्शन नंबर बी हमारे यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 121 आपसे पूछा जा रहा है कि अपने जीवन पर स्वयं लिखी कथा वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। यानी आपको ये वाक्य दे रखा है, इसमें पूछा जा रहा है कि अपने जीवन पर स्वयं लिखी कथा वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है आपको रेखाचित्र, ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है आपको संस्मरण, ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है आपको आत्मगलानी, ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है आपको आत्मकथा। देखिए अब जब कोई व्यक्ति के ऊपर देखें, जैसे कि अपने ऊपर क्या लिखेंगे, अपनी आत्मकथा के ऊपर वर्णन करेंगे, मतलब अपने स्वयं के जीवन के बारे में क्या करेंगे, वर्णन करेंगे, तो उसमें बोला जाता है आत्मकथा बोला जाता है। क्या बोला जाता है? आत्मकथा बोलेंगे। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। जैसे मान लीजिए आप अपने सक्सेस हो जाओगे, आप सिलेक्शन ले लोगे, तो अपने जो आपका जैसे अभी आपको पता है कि जो मनोज शर्मा है जिन्होंने क्या IPS है वर्तमान में, तो उनके ऊपर क्या है जो आपकी 12th fail movie आई, तो उन्होंने क्या अपने यानी अपने जीवन के बारे में क्या उन्होंने क्या वर्णन किया है, मतलब स्वयं की जो लिखी कथा उसको क्या बोलते हैं, आत्मकथा बोला जाता है। क्लियर है? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 122 आपसे पूछा जा रहा है अन्न अन्न यानी आपसे पूछा अन्न अन्न शब्द युग्म के सही अर्थ, मतलब आपको अर्थ भेद का चयन कीजिए। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है अनाज दूसरा, ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है आपको अनाज फल, ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है आपको पेड़ पौधे, ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है आपको दूसरा और आया। देखिए यहाँ पर दे रखा है आपको क्या दे रखा है, देखिए यहाँ पर आप लोग समझिए, यहाँ पर दे रखा है आपको क्या अन्न दे रखा है, क्या दे रखा है यहाँ पर दे रखा है आपको अन्न दे रखा है, इस प्रकार का अन्न दे रखा है और यहाँ पर दे रखा है आपको अन्न, जे वाला अन्न। तो यहाँ पर आपको बताना है कि इसके युग्म मतलब शब्द युग्म के सही अर्थ बताइए। अन्न का मतलब क्या होता है, अन्न का मतलब होता है अनाज, क्या होता है अन्न का मतलब होता है अनाज, और इस अन्न का मतलब होता है आपका दूसरा क्या, जैसे कि इस अन्न का मतलब क्या होता है अनाज होता है, और इस अन्न का मतलब होता है आपका दूसरा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन नंबर ए हमारे यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 123 आपकी स्क्रीन पर, और आप लोगों से पूछा जा रहा है निर्गुण शब्द में उपसर्ग। आपसे पूछा जा रहा है कि निर्गुण शब्द में उपसर्ग। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है आपको नी, ऑप्शन नंबर बी में भी दे रखा है आपको नी, यानी ये छोटी नी दे रखा है, ये आपको बड़ी नी दे रखा है, यहाँ पर आपको निर दे रखा है, यहाँ पर आपको निर्गुण दे रखा है। तो बताइए निर्गुण शब्द में उपसर्ग क्या होगा। तो फिर बात करते हैं जैसे कि आपको कोई शब्द दे रखा है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर शब्द दे रखा है आपको क्या, यहाँ पर दे रखा है आप लोग का उसे निर्गुण दे रखा है। देखिए जब हम पहले जो कोई शब्द लगाते हैं, शब्द के जो पहले जुड़ा होता है उसे क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं हम उपसर्ग बोलते हैं। क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं हम उपसर्ग बोलते हैं। जो शब्द के पीछे लगा होता है उसे हम क्या बोलते हैं, प्रत्यय बोलते हैं। इस बात को आप लोग ध्यान रखना है। प्रश्न आपसे पूछा जाएगा जो शब्द के आगे लगा होता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे हम उपसर्ग बोलते हैं, जिस शब्द के पीछे लगा होता है उसे हम प्रत्यय बोलते हैं। यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका निर्गुण शब्द में उपसर्ग क्या हो जाएगा, तो निर्गुण शब्द में उपसर्ग होगा आपका निर्णय। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर सी हमारे यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 124 आपकी स्क्रीन पर, और आप लोगों से पूछा जा रहा है खिलौना शब्द में मूल शब्द है। प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि खिलौना शब्द में मूल शब्द है। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है आपको खिल, ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है आपको खेल, ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है आपको ओना, और ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है ना। तो बताइए खिलौना शब्द में मूल शब्द है। जल्दी से बताइए क्वेश्चन नंबर 124 का क्या आंसर होगा। देखिए खिलौना शब्द में आपका मूल शब्द क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका खेल। क्या है, खिलौना शब्द में आपका मूल शब्द हो जाएगा खेल। ऑप्शन नंबर बी हमारे यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 125 आपसे पूछा जा रहा है स्वर संधि में किसका मेल होता है? प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि स्वर संधि में किसका मेल होता है। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है स्वरों का, ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है व्यंजनों का, ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है आपको शब्दों का, ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है मात्रा का। तो बताइए स्वर संधि में किसका मेल होता है? क्वेश्चन नंबर 125 का क्या आंसर होगा? तो स्वर संधि में किसका मेल होता है? तो स्वर संधि में आपका मेल होता है स्वरों का। क्या है? स्वर संधि में किसका मेल होता है? स्वरों का मेल होता है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर ए हमारे यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगर आप लोग क्लास पसंद आ रही है तो क्लास को लाइक कर दो, अपने सभी मित्रों के पास क्लास को शेयर कर दो। अगर अभी तक आप लोगों ने अपने दोस्तों के पास क्लास को शेयर नहीं किया, दोस्तों के पास क्लास को जरूर शेयर करना, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 126 आपसे पूछा जा रहा है उन्होंने कहाँ जाना है। यह प्रश्न पूछा जा रहा है उन्होंने कहाँ जाना है, वाक्य में किस प्रकार की अशुद्धि है। प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है उन्होंने कहाँ जाना है, वाक्य में किस प्रकार की अशुद्धि है। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है आपको सर्वनाम संबंधी, ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है संज्ञा संबंधी, ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है क्रिया संबंधी, ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है विशेषण संबंधी। तो बताइए उन्होंने कहाँ जाना है, वाक्य में किस प्रकार की अशुद्धि है। क्वेश्चन नंबर 126 का क्या आंसर होगा? तो क्वेश्चन नंबर 126 का आपका सही आंसर हो जाए क्या है, उन्होंने कहाँ जाना है, वाक्य में किस प्रकार की अशुद्धि है। तो वाक्य में सर्वनाम क्या है आपकी, सर्वनाम क्या है आपका, सर्वनाम अपसंबंधी अशुद्धि हो जाएगी। ऑप्शन नंबर ए हमारे यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाए। क्लियर है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 127 आपसे पूछा जा रहा है, क्या पूछा है, सामासिक पद को तोड़ना कहलाता है। प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि सामासिक पद को तोड़ना कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है संधि, ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है आपको समास, ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है आपको समास विग्रह, ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है आपको समास विच्छेद। तो बताइए सामासिक पद को तोड़ना कहलाता है। तो क्वेश्चन नंबर 127 का क्या आंसर होगा? तो क्वेश्चन नंबर 127 का आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हमारे यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 128 आपसे पूछा जा रहा है क्रमवाच्य में प्रधान होता है। प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है क्रमवाच्य में प्रधान होता है। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है कर्ता, ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है आपको भाव, ऑप्शन नंबर सी में विचार, ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है क्रम। तो बताइए क्रमवाच्य में प्रधान होता है। क्वेश्चन नंबर 128 का क्या आंसर होगा? तो क्रमवाच्य क्या आपको यहाँ पर हम अगर प्रश्न पूछें कि क्रमवाच्य कितने प्रकार के होते हैं, तो क्रमवाच्य आपके तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन होते हैं? तो एक होता है आपका कृतकवाच्य, क्या होता है? कृतकवाच्य होता है, और दूसरा होता है आपका कौन सा? क्रमवाच्य होता है, और तीसरा होता है आपका भाववाच्य होता है। तो आपसे पूछा जा रहा है कि क्रमवाच्य में प्रधान क्या होता है, तो इस प्रश्न का आपका सही आंसर हो जाए क्या होता है, तो क्रमवाच्य में प्रधान होता है आपका क्रम। ऑप्शन नंबर डी हमारे यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाए। क्लियर है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 129 आपकी स्क्रीन पर, और आप लोगों से पूछा जा रहा है कि जिन शब्दों में लिंग वचन, कारक आदि के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता है वह क्रिया कहलाते हैं, वह वचन कहलाते हैं, वह अवयव कहलाते हैं, वह वाच्य कहलाते हैं। तो बताइए जिन शब्दों में लिंग, वचन, कारक आदि के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता है वह क्या कहलाते हैं। क्वेश्चन नंबर 129 का आपका सही आंसर हो जाएगा तो वह कहलाते हैं आपके अवयव कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर सी हमारे यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्या है? जिन शब्दों में लिंग, वचन, कारक आदि के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता है वह अवयव कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर सी हमारे यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 130 आपसे पूछा जा रहा है, आपको बताना है कि ये चिन्ह दे रखा है कोष्टक के अंदर, इस मतलब इसका इस विराम चिन्ह का नाम बताना, मतलब आपको बताना है कि ये किस मतलब इसको क्या बोला जाता है। पूर्ण विराम बोला जाता है, इसको प्रश्नवाचक बोला जाता है, इसको अल्प विराम बोला जाता है, इसको योजक बोला जाता है। तो अगर आप लोगों ने इस प्रश्न का आंसर गलत कर दिया तो आप लोगों को एग्जाम की तैयारी करना छोड़ देना चाहिए, क्योंकि आप इसको डेली करते हो, यानी आप क्या है आप मैथ में भी इसको लगाते हो कि प्रश्नवाचक चिन्ह का क्या कहलाता है, ये क्या कहलाता है, ये हंसिया जैसा होता है, इसको क्या बोलते हैं, इसको प्रश्नवाचक बोलते हैं। अगर आपको ये हंसिया वाला कहीं पर इस तरह का देखने मिल जाए तो क्या बोलते हैं, इसको प्रश्नवाचक बोलते हैं। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो इसको आपको क्या करना है, इस प्रकार की गलती आपको नहीं करना। प्रश्न को आपको अगर एक बार में समझ में नहीं आ रहा तो एक बार और पढ़ के क्या प्रश्न को सही करने की कोशिश करना, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 131 आपसे पूछा जा रहा है कि मुहावरे अपना सामान्य अर्थ ना देकर डॉट डॉट अर्थ प्रकट करते हैं। प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि मुहावरे अपना सामान्य अर्थ ना देकर डॉट डॉट अर्थ प्रकट करते हैं। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है विशेष, ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है आपको विपरीत, ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है आपको पर्याय, ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है असामान्य। तो बताइए मुहावरे अपना सामान्य अर्थ ना देकर डॉट डॉट अर्थ प्रकट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 131 का आपका सही आंसर हो जाएगा क्या है, तो भी आपका विशेष क्या है ना देकर विशेष अर्थ प्रकट करते हैं। ऑप्शन नंबर ए हमारे यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 132 आपसे पूछा जा रहा है, आपको बताना है कि एक पंथ दो काज लोकोक्ति का अर्थ बताएं। आपको एक लोकोक्ति दे रखी है, इसका अर्थ बताना। एक पंथ दो काज, यानी ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है एक काज होना, ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है लाभ ही लाभ होना, ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है एक काम से चार लाभ होना, ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है एक ही काम से दो लाभ होना। तो बताइए एक पंथ दो काज, यानी हम लोग बोलते हैं ना एक पंथ दो काज, यानी एग्जाम देने भी जाएंगे और वहां पर जहां पर हमें एग्जाम होगा वहां पर सिटी को भी घूम के आएंगे। तो एक पंथ दो काज इस लोकोक्ति का अर्थ क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर 132 का आपका सही आंसर हो जाएगा एक ही काम से दो लाभ होना। क्या है, मतलब हम एग्जाम देने जाएंगे और उस सिटी को हम घूम के आएंगे जहां पर हमारा एग्जाम होने, क्या हो जाएगा, एक पंथ दो काज का मतलब होता है एक ही काम से दो लाभ होने। ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 133 आपसे पूछा जा रहा है हास्य रस का स्थायी भाव, आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है कि हास्य रस का स्थायी भाव। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है हास्य, ऑप्शन नंबर बी में देखा है रति, ऑप्शन नंबर सी में रौद्र, ऑप्शन नंबर डी में देखा आपको विभत्स। तो बताइए हास्य रस का स्थायी भाव क्या होता है? तो हास्य रस का स्थायी भाव होता है हास्य, जिसमें क्या है, जिस रस में हंसी की क्या है आपकी क्या है उत्पन्न हो, उसके बाद हास्य रस बनी। ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 134 आपसे पूछा जा रहा है, कुंडलियां छंद में कितने चरण होते हैं? आपको बताने कुंडलियां छंद में कितने चरण होते हैं। ऑप्शन नंबर ए में 10, ऑप्शन नंबर बी में 6, ऑप्शन नंबर सी में 3, ऑप्शन नंबर डी में 4। तो बताइए कुंडलियां छंद में कितने चरण होते हैं। क्वेश्चन नंबर 134 का आपका सही आंसर हो जाएगा। तो कुंडलियां छंद में आपके 4 चरण होते हैं। कितने होते हैं? तो कुंडलियां छंद में आपके 4 चरण होते हैं। ऑप्शन नंबर डी हमारे यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 135 आपसे पूछा जा रहा है, वर्णों की एक से अधिक बार आवृत्ति किस अलंकार में होती है? आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है कि वर्णों की एक से अधिक बार आवृत्ति किस अलंकार में होती है। ऑप्शन नंबर ए में देखा आपको उपमा अलंकार, ऑप्शन नंबर बी में देखा आपको रूपक क्या है रूपक अलंकार, ऑप्शन नंबर सी में अनुप्रास अलंकार, ऑप्शन नंबर डी में देखा आपको श्लेष अलंकार। तो बताइए वर्णों की एक से अधिक बार आवृत्ति किस अलंकार में होती है। क्वेश्चन नंबर 135 का आपका क्या आंसर होगा? तो क्वेश्चन नंबर 135 का हमारा सही आंसर हो जाएगा क्या है, वर्णों की एक से अधिक बार आवृत्ति किसके अलंकार में होती है? आपके अनुप्रास अलंकार में आपकी ये आवृत्ति होती है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। मतलब एक ही बार का क्या बार बार उपयोग होना है, क्या बार बार उपयोग होना, ठीक है, क्लियर। जैसे कि आपको यहाँ पर दे रखा है, आपको उदाहरण दे रखे मुदित क्या है मुदित महीपत मंदिर आए, क्या मोहित क्या है यहाँ पर उदाहरण जैसे कि मुदित महीपत मंदिर इनके है, देखिए यहाँ पर लिख लेते हैं मुदित, इस पैनल से बनता नहीं है ना, लिखता नहीं, मतलब इसमें बहुत टाइम लगता है। मुदित महीपत के मुदित महीपत, मुदित महीपत मंदिर आए, यानी क्या है मुदित महीपत आपके मंदिर, क्या है किस मतलब आपकी किस शब्द की मतलब बार बार होती है यहाँ पर माँ माँ, यानी क्या है इसकी बार बार आवृत्ति हो रही है, क्या हो जाएगा? तो आपके वर्णों की एक से अधिक बार आवृत्ति किस अलंकार में होती है? अनुप्रास अलंकार में होती है। ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है। क्वेश्चन नंबर 136 आपसे पूछा जा रहा है, शब्द की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि शब्द की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है स्वर, ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है आपको वर्ण, ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है आपको व्यंजन, ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है आपको आयुर्वाय। तो हम पहले बात करते हैं कि व्यंजन हमारे कितने होते हैं। तो हमारे क्या वर्णमाला के व्यंजन कितने होते हैं? वर्णमाला के व्यंजन होते हैं हमारे 11। कितने होते हैं? 11 होते हैं। यहाँ पर बात करते हैं कि आप सॉरी स्वर आपके कितने होते हैं? स्वर होते हैं आपके 11 होते हैं। और व्यंजन कितने होते हैं? तो व्यंजन होते हैं आपके 33 होते हैं। कितने होते हैं? 33 होते हैं व्यंजन। और यहाँ पर आयुर्वाय कितने होते हैं? तो आयुर्वाय आपके कितने होते हैं? तो आयुर्वाय होते हैं हमारे कितने?
तो आयोग होते हैं हमारे दो होते हैं। कौन कौन से होते हैं? तो आयोग होते हैं हमारे क्या होते हैं? अंग और आहा, ये हमारे क्या होते हैं? आयोगवाह होते हैं। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि शब्द की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? तो शब्द की सबसे छोटी इकाई कहलाती है आपकी वर्ण कहलाती है। ऑप्शन नंबर बी हमारे यहाँ पर सही आंसर हो जाए। अगर प्रश्न आपसे पूछ लिया जाए कि शब्द की मौखिक इकाई क्या कहलाती है, शब्द की मौखिक इकाई कहलाती है जैसे ध्वनि, क्या है ध्वनि, मतलब शब्द की मौखिक जैसे कि आप कैसे आ, यानी क्या आ, इसकी मौखिक इकाई हो जाएगी। लिखित की बात करें जैसे उसे बोला जाता है वर्ण बोला, क्या उसे हम वर्ण बोलते हैं, ठीक है। इस बात को आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 137 आपसे पूछा रहा है, तपस्वी का स्त्रीलिंग रूप होगा। प्रश्न आपसे पूछा रहा है कि तपस्वी का स्त्रीलिंग रूप, यानी आपको इसका जेंडर चेंज करके बताना। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है आपको तपस्विनी, ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है आपको तपसी, ऑप्शन नंबर सी में देखा आपको तपसी, ऑप्शन नंबर डी में देखा है आपको तपस्वी। तो बताइए तपस्वी का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा? तो इसका हो जाएगा आपका तपस्विनी, क्या हो जाएगा आपका इसका स्त्रीलिंग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए हमारे यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए फिर अगले क्वेश्चन की ओर लेकर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 38 आपकी स्क्रीन पर, और आप लोगों से पूछा जा रहा है आचार का पुल्लिंग शब्द होता है। को बताने के आचार का पुल्लिंग शब्द होता है, गुरु होता है, आचार होता है, शिक्षक होता है और आर्य होता है, तो मतलब आर्य होता है। तो बताइए आचार्य का पुल्लिंग शब्द क्या होता है? मतलब आचार्य, क्या आचार्य का पुल, यहाँ पर देखिए इस शब्द के यहाँ पर समझना इस बात को, देखिए ये लिखा है आपका आचार्य, यहाँ पर लिखा, ये लिखा है आपका आचार्य, क्या है यहाँ पर लिखा है आपका आचार्य, ये लिखा है आपका आचार्य। तो आपको बताने कि आचार्य का पुल्लिंग शब्द क्या होगा। तो इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या है आचार्य का पुल्लिंग शब्द होगा आपका आचार्य। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हमारे यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 139 आपसे पूछ रहा है कि पुस्तक रखी है वाक्य में वचन है। प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि पुस्तक रखी है, इस वाक्य में बताने कौन सा वचन है। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है एक वचन है क्या, बहुवचन है क्या, द्विवचन है क्या, त्रिवचन है। तो बताइए पुस्तक रखी है वाक्य में वचन है। तो क्वेश्चन नंबर 139 का क्या आंसर होगा? तो क्वेश्चन नंबर 139 का आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या पुस्तक रखी है यानी क्या हो जाएगा आपका एक वचन है। क्या इस वाक्य में आपका एक वचन, क्या पुस्तक रखी है मतलब एक ही पुस्तक रखी है, क्या टेबल पर एक ही पुस्तक रखी है, यानी क्या है एक ही पुस्तक की बात करें एक वचन हो जाएगा। दो पुस्तक की बात करें तो आपका यानी बहुत सारी पुस्तकों की बात नहीं बहुवचन हो जाएगा। यहाँ पर क्या है आपकी यानी दो पुस्तक रखी है टेबल पर, क्या द्विवचन हो जाएगा। त्रिवचन तीन पुस्तक रखी है त्रिवचन हो जाएगा। यहाँ पर बात करें पुस्तक रखी नहीं एक पुस्तक की बात एक वचन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए हमारे यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 140 आपसे पूछ रहा है शिक्षक ने पाठ पढ़ाया किस कारक का प्रयोग है। आपको बताना है शिक्षक ने पाठ पढ़ाया किस कारक का प्रयोग है। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है आपको करण कारक, ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है आपको कर्ता कारक, ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है आपको कर्म कारक, ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है आपको आपदान कारक। तो बताइए शिक्षक ने पाठ पढ़ाया किस कारक का प्रयोग है। बताइए क्वेश्चन नंबर 140 का क्या आंसर होगा।
तो क्वेश्चन नंबर 140 का आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा कर्ता कारक। क्या शिक्षक ने पाठ पढ़ाया, कर्ता कारक इसमें कारक प्रयोग हुआ। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 141 आपसे पूछ रहा है कि पुरुषवाचक सर्वनाम के कितने भेद होते हैं। आपको बताने कि पुरुषवाचक सर्वनाम के कितने भेद होते हैं। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है 3 होते हैं, ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है 2 होते हैं, ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है 4 होते हैं, ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है 7 होते हैं। तो बताइए पुरुषवाचक सर्वनाम के कितने भेद होते हैं। क्वेश्चन नंबर 141 का क्या आंसर होगा। देखिए तो पुरुषवाचक सर्वनाम में कितने भेद होते हैं, ये होते हैं आपके कितने, 3 भेद होते हैं। कितने होते हैं? तो पुरुषवाचक सर्वनाम के कितने भेद होते हैं, 3 भेद होते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। पुरुषवाचक सर्वनाम के कितने भेद होते हैं, 3 भेद होते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 142 आपसे पूछ रहा है कि विशेषण के मुख्यतः कितने भेद होते हैं। प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि विशेषण के मुख्यतः कितने भेद होते हैं। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है 3 भेद होते हैं, 4 भेद होते हैं, 6 भेद होते हैं, 2 भेद होते हैं। बताइए विशेषण के मुख्यतः कितने भेद होते हैं। क्वेश्चन नंबर 142 का आपका सही आंसर हो जाएगा। तो आपके विशेषण के मुख्यतः है 2 भेद होते, सॉरी 4 भेद होते हैं। कितने होते हैं? तो विशेषण के मुख्यतः आपके 4 भेद होते हैं। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा हमारे यहाँ पर, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं कि कौन कौन से होते हैं। तो देखिए आपका सर्वनामिक विशेषण होता है, गुणवाचक विशेषण होता है, संज्ञावाचक विशेषण होता है और परिमाणवाचक विशेषण होता है। तो ये आपके क्या है, विशेषण के 4 भेद होते हैं मुख्यतः। ठीक है, क्लियर है। चलिए क्वेश्चन नंबर 143 आपसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण नहीं है। प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण नहीं है। ऑप्शन नंबर ए में देखा आपको पथरीला, ऑप्शन नंबर बी में देखा आपको नमकीन, ऑप्शन नंबर सी में देखा आपको बर्फीला, ऑप्शन नंबर डी में देखा आपको नमक। तो बताइए निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण नहीं। क्वेश्चन नंबर 143 का हमारा सही आंसर हो जाएगा है निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण नहीं है। तो यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा हमारा, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ये हमारा विशेषण नहीं। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। है निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण नहीं, तो सॉरी क्या है, नमक है जो आपका यह विशेषण नहीं। ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर और आप लोगों से पूछ रहा है, चलिए क्वेश्चन नंबर 144 आपसे पूछ रहा है कि कौन सी कृति महादेवी वर्मा की है। प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कौन सी कृति महादेवी वर्मा की है। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है आपको निहार, ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है आपको साकेत, ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है आपको काम्यानी, ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है आपको प्रिय विवास। तो बताइए कौन सी कृति है जो हमारी महादेवी वर्मा की है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हमारे यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्या है, तो निहार है जो क्या है कृति, निहार कृति जो महादेवी वर्मा की है। ऑप्शन नंबर ए हमारे यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 145 आपसे पूछा रहा है उर्वशी किसकी रचना है? प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि उर्वशी किसकी रचना है। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है आपको Ram Briksh Benipuri, option number B में दे रखा है आपको Ramdhari Singh Dinkar, option number D में दे रखा है आपको Siyaram Sharan, option number D में दे रखा है आपको आज्ञा। तो बताइए उर्वशी किसकी रचना है? तो क्वेश्चन नंबर 145 का हमारा सही आंसर हो जाएगा है उर्वशी किसकी रचना है? तो ये हमारे रामधारी सिंह दिनकर की क्या है उर्वशी रचना। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हमारे बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। रामधारी सिंह दिनकर की रचना क्या है? उर्वशी। ऑप्शन नंबर बी हमारे यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। देखिए तो मेरे प्यारे भाई का आप लोगों क्या है इस क्लास में हमने वह प्रश्न कराए हैं जो आपके एग्जाम में पूछे गए थे, आपको पेपर सॉल्व कराया है। और आपको क्या है 145 के 145 से आपके जो भी प्रश्न रह गए हैं, नहीं है 5 प्रश्न रह गए हैं, तो 5 प्रश्न आपके किससे गद्यांश से पूछे गए, तो गद्यांश यहाँ पर कराना पॉसिबल नहीं है। आप लोगों के अलग क्लास लेके आएंगे उसमें आपको गद्यांश करा दें, क्योंकि हमारी क्लास ज्यादा लेंथी हो जाएगी और इस पीडीएफ के द्वारा यानी पीपीटी के द्वारा इसको नहीं यहाँ पर अरेंजमेंट नहीं कर पाए, तो आपको क्या करेंगे अगले हम पीपीटी के द्वारा इसको भी आपके जो गद्यांश रह गए हैं वो भी आपको करा देंगे। अगर आपको क्लास पसंद आई है तो क्लास को लाइक कर देना। अगर आप लोग डेली यूपी पुलिस कांस्टेबल 2024 के एग्जाम के लिए प्रीवियस पेपर करना चाहते हो तो अपने चैनल को क्या करना है एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना है और अपने सभी मित्रों के पास क्लास को शेयर करना है। जो भी आप सोशल मीडिया यूज करते हो वहां पर एक बार क्लास को जरूर शेयर करना है। तो मिलते हैं फिर नई क्लास के साथ। जय हिंद, जय भारत।